Welcome to our new video of Vodafone Idea. तो फ्रेंड्स Vodafone Idea से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। फ्रेंड्स प्लीज़ इस वीडियो को आखिरी तक देखना ताकि आपको Vodafone Idea की जो ग्राउंड रियलिटी है उसके बारे में पूरा आइडिया आ जाए। फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो, ताकि आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स और इन डेप्थ जानकारी मिले हर एक कंपनी की जिसका हम वीडियो बनाते हैं। तो फ्रेंड्स जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात तो फ्रेंड्स Vodafone Idea का Q4 results अभी रिसेंटली अनाउंस हुआ है और वहाँ पे नेट लॉस जो है ऑलमोस्ट 2.2% डिक्लाइन होता हुआ दिखा है, जो कि 6,418 करोड़ था। प्रीवियस ईयर की अगर हम बात करेंगे तो यही नेट लॉस 6,568 करोड़ के आसपास था, जो कि घट के अभी यहाँ पे हुआ है। फ्रेंड्स एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र जो है Vodafone Idea का, जो ऑलरेडी मैं मॉर्निंग में बता चुका था, वो 135 रुपीज़ कांस्टेंट है। बट यहाँ पे कंसर्न ये है कि Vodafone Idea का जो कस्टमर बेस है वो रिड्यूस हो रहा है। वो रिड्यूस होने से बचाने के लिए Vodafone Idea को सर्विसेज उनकी अच्छी करनी पड़ेगी और जो डेट है उनको क्लियर करना पड़ेगा, ये मैं बार बार बोलता हूँ। तो फ्रेंड्स रिजल्ट तो Q4 के अच्छे देखने को मिले कंपेरेटिवली, क्योंकि अगर नेट लॉस डिक्लाइन होता हुआ दिखता है तो डेफिनेटली जो है कुछ ना कुछ पॉजिटिव पर्सपेक्टिव यहाँ पे मार्केट में बनता है। दूसरी अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे कि Vodafone Idea का Q4 के रिजल्ट के बाद दूसरे जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स है जो कि हमें जानना चाहिए वो क्या है, तो यहाँ पे रेवेन्यूज थोड़ा बहुत डिक्लाइन होता हुआ हमें नज़र आया है। जहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो रेवेन्यू थोड़ा सा डाउन है, जो कि मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ आप लोगों को कि जो यहाँ पे कस्टमर बेस है वो कहीं ना कहीं हिट कर रहा है और उसी की वजह से जो है हमें यहाँ पे रेवेन्यू बेस में थोड़ा बहुत कमतरता दिख रहा है। नेट लॉस यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, इबिटा जो है यहाँ पे 0.70% जो है अप होता हुआ नजर आया है, जो एस्टिमेट किया गया था 4,213 करोड़। इबिटा मार्जिन 39.97% वर्सेस 39.4% जो प्रीवियस फिस्कल में थी उसके लिए। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था फ्रेंड्स कि रिसेंटली जो इक्विटी गवर्नमेंट को दी गई है Vodafone Idea की तरफ से, जो वर्थ 16,000 करोड़ थी, तो उससे क्या हुआ है, उससे ये डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है कि two lakh twenty two thousand eight hundred and ninety crore का जो डेट था वो घट के अभी two lakh nine thousand two hundred and sixty crore का है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो ये डेट काफ़ी बड़ा है और इसी डेट के चक्कर में जो है फ्रेंड्स मुझे यहाँ पे Vodafone Idea के शेयरों में जो है जो ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस जो है नहीं लगते हैं। जब तक Vodafone Idea 5G services launch नहीं करता है तब तक बहुत सी अनसर्टेनिटीज़ इस शेयर को लेके बन सकती है, यही मुझे हमेशा से लगता है। So thank you for watching this video.